मैं बादल साब को मैंने एक बार कहा था कि नाबाड से 50 लाख रुपे की सबसिडी गोड़ाण के लिए मिलती है तो अगर एक करोड का गोड़ाण है तो 50 लाख रुपे तो नाबाड से मिलेंगे फिर 25 लाख रुपे जो है उसमें से आप 10 परसेंट सबसिडी राज़ास सरकार से दीजिए 40 परसेंट में से 5 परसेंट किसान को बोलिए कि तेरे जमील पर तो गोड़ाण खड़ा करें और वो जो लोन है वो चार परसेंट पर आप दीजिए उसको और उसको गोड़ाण बनाईए तो किसान गोड़ाण बनाएंगे तो गाव में रोजगार खड़ा होगा और कोई अगर अपना सवक इंटल गहू अगर गोड़ान में रखता है तो एक ट्राइपरटी एग्रिम प्रिकुलिंग प्लाइंग को स्टोरेज बन सकते हैं अब ये मैं तो इस मत कहूं मुझे मालू मैं आप लोग मेरी बात से शायद खुशनी होंगे अगर हमारी सरकार आएगी हम लोग करना टक में किसान को फ्री आप चार्ज पावर दे और शुन्य परसें इंट्रेस्ट से कॉपस के लिप लोन भी दे रहे हैं मध्यपोदेश में भी हमने 0% इंट्रेस्ट से दे रहे हैं और चत्तिज गड़ में भी हम 1% इंट्रेस्ट और हमने सब्सेडी दिये पावर रेट पर दिखिए किसान जिन्दा रहेगा तो आपका धंदा चलेगा गाओ के लोगों की प तब तक अग्रिकल्चर और उरल एकोनोमी को हम बूस्ट नहीं करेंगे तब तक यह संभू नहीं है आज पावर सेक्टर की चर्चा हो रही है नुकलियर पावर की बात आई आप सब लोगों ने कहा उस समें देश में बहुत चर्चा है हुई सरकार संकट में आया प्राइम कि नुकलियर पावर का प्रोजेक्ट नहीं आब चाहिये यूरियनियम हो थेडियम हो अज अगर नुकलियर पावर का अगर प्रोजेक्ट आता है तो पर मेगावाट कम से कम 15 ohles perring मेगावाट कैपिटल कों स्ट अर 15 करोड पर-mega.वाट कैपिटल कॉंस्ट तो हो पावर आ तो ने काम नहीं शुरू किया, कैसे काम शुरू करोंगे? मैं अगर आपको कहा कि आपको किताब लिखनी है, लिखो, आपका चश्मा ले लिया, आपका पेन निकाल लिया, लाइट बुजा दिया, अंदेरा करा दिया, और पूछा, आपने किताब क्यो नहीं लिखा, आप कैसे लिखो गया, कोई लैन है क्या, लैन एक्विजिशन के लिए कोर्ट में केस, फॉरेस्ट इंवारिमेंट का क्लिरेंस नहीं, और सरकार का ग्रीन क्या, उसका भी कोई सिगनल नहीं आगे जाने का, आपके हाद बान दिया, आपके पैर बान दिया और आपको बोला, आपने कम शुरू नहीं किया, आपकी कैंसल, कैसे होगा, देश का जो टोटल एट्मॉस्परी ऐसा हुआ है, कि कोई किसी पर विश्वास नहीं रख रहा है, और सब एक दूसरे के बंद करने के पिछे लगे हुए है, और फिर बेरोजगारी बढ़ेगी तो नहीं बढ़ेगी, इसलिए मैं, आज पावर सेक्टर में हलत ऐसी है, इंजिनर बन सकते हैं, डॉक्टर बन सकते हैं, पर गाव के लड़के अध्यन नहीं कर सकते हैं, अब गाव पावर में भी एक अच्छा है, आपने कभी स्टेडी किया, तो स्टेट गवर्मेंट के पास, जनरेशन कंपनी बनी, इस्टिबूशन कंपनी बनी, और करोड का गाटा है, क्योंकि 40% पावर की चोरी ओती है, पता है नहीं चलता कहा जाती है, अब वो पावर जो होती है, वो जनरेशन कंपनी को पैसे नहीं देते हैं, तो बोलते हम गाटे में कैसे चला हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा पालीसी डिसिजन बहुत से सरकारों स्विकार किया, more generation, more losses, तो good solution यह है कि no generation, no losses, अगर पावर जनरेशन नहीं होगी, तो कहा जाएंगे, अचा प्राइवेट में, मध्यपरदेश में ही, सासन में, एक रिलाइस ने, एक पावर पोजेक ले है, 2000 मेगवाट पावर अभी उनका 600 का शुरू हो रहा है, एक मेट मिनिस्टर को एकम्हार समझाए कि है, यह जारो ऑजेवाट अगर छे में प्राइवे तुम को मिलते है, तुमारा कितने करोड़ फायदा होगा, तुमारा कितने करोड़ पावर इंप्रूरा करो और एक रुपाए उन्नीज पैसे की पावर, आप इंड़्यु को लोग में लोगों को कमर्शिली बेचो और यह जो प्रॉफिट मिलेगा इसमें बीच में से जो दो ट्यूब और एक पंखा चला ले गरीब लोग किसा आए उनको प्रियॉप चाट बटवा दो कोई नुकसन तो सरकार के पैसे से नहीं होगा अगर चोरी भी रोकी तो भी वहां कम प करोड थी अब लेटेस्ट मेरी जानका रिए कि साधे छे रुपे तक कॉस्ट आई है तो आप सोलर पावर अगर सेवन करोड पर मेगावाट अगर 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 के कैपिटल कोस्ट है तो यह पंदरा करोड की नुकलियर पावर ला लाना ने और पावर है और इसलिए दीरे- ग्रीन पावर के और जाना होगा अभी ये हिंदुस्तान की जो कमपनी ये वीन पावर में काम करती है शुजलों, इन्होंने जर्मन कमपनी को ओन किया है उस जर्मन कमपनी के पास टेकनोलोजी है कि समुद्रक के अंदर 30 नौटिकल मेल अंदर जाकर वो 6 मेगावाट की वीन मिल खड़ी करते है और उससे पावर मिल सकती है तो मुझे लगता है कि जो नए ओप्शन्स है, ग्रीन पावर बायो मास से पावर बन सकती है अभी मैं इनर्जी क्रॉप्स तैयार करता हूं उससे पावर जिनरेट करता हूं तो मुझे लगता है कि धीरे-धीरे हमको इथिक्स, एकोनोमी, एकोलोजी और इन्वार्मेंट ये तीन फैक्टर हर देश के लिए महत्वपूरण है एकोनोमी को बुस्ट करना है पर एकोलोजी और इन्वार्मेंट की भी चिंता करनी होगी है और इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि आज ग्रीन पावर को हाईस्ट प्राइटी देनी चाहिए और वो हम तैयार कर सकते है नुकलियर पावर तो आएगी नहीं आप लिख लो मेरे से क्योंकि पंधरा करोर मेगावाट कैपिटल कॉस्ट में और पावर सेक्टर में आज स्थितिय ऐसे कि हमको सर्प्लस पावर खड़ी करनी होगी इंट्रोस्ट्रक्चर को हाईस्ट प्राइटी देनी होगी हमारे जो फोरें एक्षेंर रिजोर्स में हमको और मजबूती अटल जी के समय जुस्थितियों लानी पड़ेगी हमारे इंपोर्ट को कम करना होगा और इंडस्ट्री डेवलोप्मेंट के लिए इंडस्ट्री डेवलोप्मेंट फ्री एट्मॉस्पिर क्रियेट करना होगा आज मैंड सेट अप खराब हो गया और इसके दो इंपोर्टन कारण है यह सरकारी जितनी अर्चन में आ रही इसके दो कारण है एक जो policy making है उसमें fault है और दुसरा legislation में fault है जो policy making और legislation में आ जो fault है उसके कारण transparency नहीं है time bound result oriented approach नहीं है निरने नहीं होते हैं और उसके साथ साथ development oriented approach नहीं है अब मुझे लगता है ऐसे स्तिती में हमारी देश की इंडेस्ट्री हमारे पास potential होने के बाद भी हम पीछे जा रहा है जो हमारी पार्टी के और से हमने सोचा है कि हम यह गवर्नस जो है इसके ओपर हम विशेश टूप से ध्यान देंगे मुझ यह हमारा spirit है आत्मा है good economic governance with the help of e-governance and development यह हमारा mission है और दिंद्याल उपाद्याजी का जो socio-economic thinking था the progress of the last man of the society who is socially economically educationally backward until there यह हमारा socio-economic thinking है और social harmony जात्पंत धर्म भाषा सेक्स किसी डिस्क्रिमिनेश्ट न करते हुए हम सब को समान अधिकार और समान मुका देकर देश का विकास करेंगे और पाच्वी बात internal and external security यह पाच बातों को हमने हमारे आप रधन्न दिया और मुझे खुश हुभी कि आपने भी वह PhD का आर्थ प्रोग्रेस, Harmony and Development तीन बाते हमारी आई है अभी हमने इगवर्नस के उपर 400 लोगों की कॉन्फरेंस मुंबई में ली थी और 200 करीब हमारे एक्सपर अभी काम कर रहे है अलग लग फील में है और हम यह तैयार ही कर रहे है कि इंडिया वीजन फॉर 2025 बहुत से लोग बिच में गोपाल जी बैठें लोगों को बुलाया था एक दिन दिन भर की कॉन्फरेंस हुई मैं करड़ा में गया था सबसे माइनिंग पॉलिसी एकर अच्छी है तो कैनड़ा स्कार की तो मैंने उंको का कि वह इंटरनेट से बुलाओ पॉलिसी ट्रांस्परेंट चाहिए रिजल्ट औरिएंटेड एंट टाइम बॉंट चाहिए और एक तरफ से एक बार पर्मिशन देने के बाद इंड़स्ट्री को काम करते हुए तो आपका समय तो ये बिरोक्रसी के पीछे ही गुमते हुए जाता है और यहां हिंदुस्तान में अच्छी आपको काम करो मत नही काम बन करो और नहीं बागे तो मीडिया आजाएगी यह ऐसा हुआ बन करो इसका काम लगाओ CBI करो इंक्वाईरी यह विची तरह एटमॉस्पेर हुआ है कि अगर इस देश में कैपिटल इन्वेस्ट्मेंट नहीं आएंगी इंड़स्ट्री नहीं बढ़ेगी तो रोजग के लिए एक अच्छा एटमॉस्पेर देश में हमको क्रियेट करना होगा एंडी एंड रिटेल यह यह कोई एकोनॉमिक सुधार का के यह की मार कहें क्या हमारे उसमें कुछ रिजरेवेशन है और इसलिए उसका विरोध किया आपकी बात का मैं सन्मान करता हूं आपका अध 65 साल के स्वाधिनता के बाद इस देश में हम अनाज रखने के लिए गोड़न भी नहीं बना सकते और आपके क्षमता नहीं है क्या प्रावेट सेक्टर इसमें नहीं सकता क्या आ सकता है मैं तो हमारे हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड और कल मैंने अरुनाचल में भी कह कि ट्रांसपोर्ट खरना है तो जैसे स्वीजर लेंड में हुआ है कि एक जगा रोपवे से दूसरी जगा जा रहे पाहड़ी से वो भी हो सकता है सिस्टिम से और मुझे लगता है कि आज की इसमें हम रेल्वे में रोड में एवियेशन में पब्लिक प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को उपयोग कर सकते हैं मैं तो आपको बताता हूं कि मैंने स्टेडी किया था उधारन के लिए बता रहा हूं एक व्यक्ति की मृत्य होती है तो उसको लकडी से जलाने के लिए लकडी और वो गोबर की गोरी लगा कर तो उसको 16 रुपे खर्चा आता है उसको इलेक्रिक से जला जाएगा तो अभी कि शाड़े नौ सुरुपे खर्चा आता है और डीजल से जला जाएगा तो उसको शाड़े गाराता है तो ने अमारे हां इसी हमारे स्वस्वाशन भूमियां को स्टी स्टार स्टैंडर का बनाई है और मैंने का हिंदु को बुलाओ उनको कहो कि पंदरा सुर उपए पर हेल ले तो उसका इंटर्नल रेट आप रिटर्न चाओदा के उपर आया तो एक चेरिटेबल ट्रस्क को सोब दो जितना सरकार समाज को सोब देगा उतना अच्छा है और एक आदमी जब उसकी मृत्ति होत कि एजुकेशन हमनों तै कि जितनी इंडस्ट्री है वह अपना एजुकेशन इंस्टुशन के नाउस को पूरा करे और पंदरह दिन में आईटिया एंजिनिंग कॉलेज पुछ का शुरू करते है यह होटल है यह हस्पिटली का कॉलेज खोल दे ओपनली परमिशन दे दो हो होकेशनल और प्रोफेशनल और प्रोफेशनल और टेकनिकल एजुकेशन दियुकेशन तोफेशनल प्रोफेशनल और टेकनिकल एजुकेशन तोफेशनल प्रोफेशनल और टेकनिकल एजुकेशन तोफेशनल प्रोफेशनल और टेकनिकल एजुकेशनल प्रोफेशनल और ट तो जो बड़े लोग जाना चाहते हैं उनकी गाड़ी नी जाती है। होटल नही मिलता है उनको खाने को रही हुदी सारीर करने को हमारे नाग पूर के पसे करमा जरी करके अज्यबश «ALK MAftig जरी करके है करकर सिंदर है मैं लिए उज्य उऑ creature का सुथ चुना के 스ältön थे